दोस्तों ये मूवी दोस्तों ये मूवी कॉलीवुड का वो जो अधूरा ख्वाब है उसको पूरा करके देगी, यानी कि एक हजार करोड़ फ्रॉम कॉलीवुड, यानी कि तमिल इंडस्ट्री। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका हमारे एक और जबरदस्त एपिसोड में। बेसिकली गाइस यहाँ पे हम लोग महाराजा मूवी के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के ऊपर बात करेंगे। आप लोग बोलोगे कि भाई क्या बात कर रहा है, चौदह जून को आई मूवी महाराजा, जो कि ठीक है बहुत ज़बरदस्त मूवी थी, ठीक है क्लाइमैक्स उसका बहुत खतरनाक था, ठीक है सस्पेंस बहुत तगड़ा था, लेकिन वो तो कब की रिलीज़ हो गई, अब क्या बॉक्स ऑफिस कलेक्शन। और उस मूवी ने काफ़ी अच्छा खासा कलेक्शन भी किया था। एज अ विकीपीडिया 110 करोड़ रुपए इंडिया से गाइज उस मूवी ने, मतलब टोटल वर्ल्ड वाइड उस मूवी ने किया था। बस इतना ही। लेकिन नहीं भाई, इस मूवी ने कह सकते हैं कि दोस्तों और भी आगे का सोच रखा था। जैसे कि गाइज अगर मैं आपको बताऊं तो एक मूवी आई थी जो कि और भी ज़्यादा डिज़र्व करती थी, और भी ज़्यादा, इवन बहुत ज़्यादा, और वो थी नन अदर देन यहाँ पे जो श्री राम राघवन है और अपने आयुष्मान खुराना की मूवी अंधाधुन। वो भी गाइज ऐसे ही आई थी। उस मूवी को भी इस जो रिस्पांस मिला इंडियन ऑडियंस का वो ठीक ठाक था, मतलब कुछ उस मूवी ने सत्तर अस्सी करोड़ की गाइज कमाई की थी नेट कलेक्शन, लेकिन उसने कुछ आगे का गाइज सोच रखा था। और उस मूवी को जब चाइना में रिलीज़ किया गया, आप लोग मानोगे गाइज उस मूवी ने अकेले चाइना से तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ की कमाई की, यानी कि कुछ चार सौ करोड़ उसका वर्ल्ड वाइड रहा फिर ब्लॉकबस्टर। और गाइज यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि महाराजा जो कि और भी ज़्यादा डिजर्व करती थी भाई, सौ करोड़ रुपए, बताओ यहाँ पे अभी कैसी कैसी उठाई गिरी मूवी आ रही है वर्ल्ड वाइड में चार सौ करोड़ पाँच सौ करोड़ का कर रही है, जबकि ये बहुत ज़्यादा का गाइड डिजर्व करती थी। तो गाइज यहाँ पे इस मूवी को रिलीज किया जा रहा है चाइना में। गाइस चाइना में इस मूवी को रिलीज किया जा रहा है उनतीस तारीख, यानी कि guys this Friday Maharaja release in China, और वो भी चालीस हजार फोर्टी थाउजेंड स्क्रीन के साथ। दोस्तों चालीस हजार स्क्रीन, मैं आपको बता दूं ट्रिपल आर, इवन जवान, इवन यहां अभी जो पुष्पा आ रही है, ये maximum to maximum world wide दस से बारह हजार स्क्रीन में दोस्तों लगी है, दस से बारह हजार स्क्रीन में। और आप लोग कह सकते हो कि भाई साहब ओवर चालीस हजार स्क्रीन में दोस्तों महाराजा जो मूवी है इसको रिलीज किया जा रहा है चाइना में। और अगर मैं आपको बताऊं दोस्तों यहाँ पे किन किन मूवीज़ को कितने कितने स्क्रीन में रिलीज किया गया था और उन मूवीज़ के कलेक्शन किस तरीके से रहे थे, तो भाई साहब अंधाधुन को सिर्फ पाँच हज़ार स्क्रीन में लगाया गया था, तो उसने तीन सौ करोड़ से ऊपर के गाइज वहां से चाइना के अंदर से माल इकट्ठा कर लिया। दंगल, भाई दंगल ने तेरह सौ करोड़ रुपए कमाया है चाइना से, ग्रॉस वर्ल्ड वाइड बाईस सौ करोड़ था गाइज उस मूवी का, उसने नौ हज़ार स्क्रीन में दोस्तों उसको लगाया गया था वहां पे। सीक्रेट सुपरस्टार ग्यारह हज़ार स्क्रीन में दोस्तों सीक्रेट सुपरस्टार को लगाया गया था, और बाहुबली पार्ट टू को अठारह हज़ार।
तो गाइज यहाँ पे कुछ इस तरीके का हिसाब किताब रहा। हालांकि जो दंगल मूवी है दोस्तों वो भले ही शुरुआत में 9000 लगी, लेकिन बाद में उसको अच्छा रिस्पांस मिला, फिर वो 30 40 45 हज़ार भी गाइज चली गई थी। लेकिन शुरुआत में ही शुरुआत में ही Maharaja को चालीस हज़ार स्क्रीन में लगाना इस ओर गवाही दे रहा है कि भाई कॉलीवुड को अब और हज़ार करोड़ी के लिए तरसना नहीं होगा, हज़ार हज़ार करोड़ी मूवी के लिए, क्योंकि हम लोग इस साल या तो दी गॉड हो जाए थलपति विजय की, या फिर गाइज यहाँ पे अभी रिसेंटली में ही कंगुआ मूवी आए, उससे हम लोग उम्मीद लगा रखे थे कि कुछ ये कर लेगी, लेकिन ये मूवी बॉक्स ऑफिस में 400-500 करोड़ के बीच में ही ढह गई। इवन कंगुआ तो बहुत नीचे ही रह गई। तो गाइज यहाँ पे जो Maharaja है उसको रिलीज़ किया जा रहा है उनतीस तारीख को, लेकिन रुको ज़रा, सब्र करो गाइज। लेकिन इन इसके प्रीमियर गाइस, इसके प्रीव्यूज़ दोस्तों दिखाए गए और दिखाने के बाद जो रिस्पॉन्स मिला है, मतलब गाइज चाइनीज ऑडियंस मूवी को देखने के बाद इस तरीके का रिएक्शन दे रही है। मैं कुछ वीडियोस दोस्तों आपको चलाना दिखाना चाहता हूँ, ज़्यादा नहीं दिखाऊंगा नहीं तो कॉपीराइट आ जाएगा, आप लोग उनके रिएक्शन देख सकते हो। भाई साहब यहाँ पे पोस्टर वगैरह भी दोस्तों ये छाप दिए गए हैं और यहाँ मतलब गाइज चाइना में इसके जो टिकट है वो हॉट केक की तरह दोस्तों बिक रहे हैं। मतलब भाई लोग पागल हो गए गाइज, आप लोग कह सकते हो प्रीमियर शो के लिए। बेसिकली इस मूवी को सभी के लिए गाइज उनतीस तारीख को रिलीज़ किया जा रहा है। आप लोग इस वेबसाइट से समझ सकते हो। यहाँ पे Maharaja इंडियन अकेली ऐसी इंडियन मूवी है जिसने मतलब गाइज आफ्टर ये जो अभी नॉर्मलाइजेशन हुआ है, बीच में बैन कर दिया गया था गाइज, इंडियन मूवीज़ को रिलीज़ नहीं किया जा रहा था, तभी हम लोग टेंशन में थे कि यार पठान हो जाए, एनिमल हो जाए, जवान हो जाए, डंकी वगैरह, आमिर खान की खुद की लाल सिंह चड्ढा भी वहाँ पे रिलीज़ होने के लिए तरस रही थी। लेकिन गाइज़ बहुत समय बाद आखिर चाइना में रिलीज़ हो ही रही है इंडियन मूवी, और इंडिया की मूवी को कह सकते हैं कि दोस्तों वहाँ बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है। मूवी ज़बरदस्त होती है तो भाई साहब फाड़ के कमाई करती है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, अभी जो आ, बीच में आ, मतलब यहाँ पे जो गाइस इसके प्रीव्यूज़ रखे गए थे, जो प्रीमियर शो रखे गए थे, उसके नंबर भी सामने आ गए हैं। जी गाइस यहाँ पे Maharaja जो प्रीमियर शो है उसको ज़बरदस्त रिस्पांस मिला है चाइनीज़ ऑडियंस की तरफ से। बताया जा रहा है कि इसने कुछ 2.2 करोड़ दोस्तों कर लिया है। जी गाइस 2.2 करोड़ रुपए की दोस्तों यहाँ पे इस मूवी ने जो प्रीमियर है उसी से दोस्तों कमाई कर ली है 2.2 करोड़। बजट कितना था इस मूवी का? बजट था दोस्तों अप्रॉक्सीमेटली 20 करोड़ रुपए। ऑलरेडी 110 करोड़ कमा के ये ब्लॉकबस्टर हो चुकी है दोस्तों वर्ल्ड वाइड पहले ही, लेकिन चाइना में चालीस हज़ार स्क्रीन में दोस्तों इसको रिलीज किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि पाँच million US dollar, five million दोस्तों ये हल्की बात नहीं है दोस्तों। अगर आप लोग पाँच मिलियन फाइव मिलियन यूएसडी को दोस्तों अगर आप लोग कन्वर्ट करते हो कि कितना हो जाएगा दोस्तों, ये शुरुआत के फर्स्ट डे की अगर हम लोग बात करें तो पाँच million US dollar opening as a guys यहाँ पे I N R बयालीस करोड़ रुपए। Maharaja Movie बयालीस करोड़ रुपए दोस्तों डे वन में कमा सकती है। क्या आप लोग मान सकते हो गाइज? फ्राइडे को ये बयालीस करोड़ रुपए दोस्तों प्रोजेक्टेड यहाँ पे फर्स्ट डे के नंबर बताया जा रहा है, क्योंकि इसका प्रीमियर बहुत गाइस ज़बरदस्त तरीके का इसका निकला है और वहाँ पे अच्छी मूवी के तलाश में रहते हैं भाई साहब ऑडियंस। ऐसा नहीं है भेदभाव किया जाता है या फिर बड़े स्टार की मूवीज़ को देखा जाता है, ये लोग कंटेंट वाइज मूवी देखते हैं। बताया जा रहा है दोस्तों, बताया जा रहा है कि ये मूवी हो सकता है 800 से 900 करोड़ प्रोजेक्टेड दोस्तों यहाँ पे इसका gross world wide life time Maharaja का नंबर 800 से 900 करोड़ दोस्तों बताया जा रहा है, इतना हो सकता है। जहाँ इस Maharaja 800 से 900 करोड़ कर सकती है, ऑलरेडी 100 करोड़ अंदर, यानी कि 1000 करोड़। पहली पहली कॉलीवुड की मूवी जो जो 1000 करोड़ दोस्तों करेगी। नहीं तो अगर आप लोग देखो सैंडलवुड की मूवी के जी एफ ने 1000 करोड़ दे दिया है, बॉलीवुड की मूवी तो कई है ही, दंगल हो जाए, पठान, जवान, या फिर दोस्तों यहाँ पे आप लोग कॉली ये टॉलीवुड की बात करते हो तो ट्रिपल आर, बाहुबली टू और ये कल्कि। साथ ही साथ दोस्तों आ, मुझे लगता है कि इन इंडस्ट्री की तरफ से जब आ गया है तो अब तो रह गया सिर्फ और सिर्फ मलयालम और कॉलीवुड। कॉलीवुड की मूवीज़ 700-800 करोड़ तो जा चुकी है, लेकिन उससे ऊपर नहीं। तो गाइज ये मूवी हज़ार करोड़ देगी। क्या कहना है दोस्तों आपका हमारे इस अपडेट के बारे में बताओ। और Maharaja Movie अगर आपने देखी तो, तो आपको कितनी अच्छी लगी थी वो मूवी कमेंट बॉक्स में बताना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।